मोस्ट welcome my friend, आज हम लोग बात करते हैं जाकर COVID-19 वैक्सीन या कोई भी वैक्सीन कैसे बनती है, उसमें कौन-कौन से पार्ट एकोमोडेट किए जाते हैं ताकि वो सर्वाइवल और एक्टिविटी के साथ अच्छी रहे, ताकि और भी जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो ना हो ह्यूमन सिस्टम में, अगर जब भी कोई ह्यूमन सिस्टम को या ह्यूमन बॉडी को वैक्सीन का एडमिनिस्ट्रेशन कराया जाता है। तो एक एक करके हम जानना चाहेंगे जो COVID-19 की जो वैक्सीन्स हैं अभी ट्रायल्स में चल रही हैं उन तीन चार वैक्सीन्स के बारे में और इसका पूरा डिटेल्स वन बाय वन। तो कोई भी वैक्सीन जो सबसे पहले स्टार्ट होती है, बनती है, उसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट ऑफ एंटीजन्स का होता है या बैक्टीरियल सेल्स का होता है जाकर, जो इसको स्टिमुलेट करता है इम्यून सिस्टम को। दूसरा एडजुवेंट उसके साथ ऐड किए जाते हैं, एल्यूमिनियम साल्ट होते हैं जो कि बूस्ट करते हैं इम्यून सिस्टम को। तीसरा कुछ एंटीबॉडीज़ को ऐड किया जाता है ताकि कोई कंटामिनेशंस ना हो किसी भी माइक्रोब्स का, वहाँ पे उस टाइप की जो एंटीबॉडीज़ को हम ऐड कर रहे हैं जाके, ताकि ये सुरक्षित रहे ड्यूरिंग द एडमिनिस्ट्रेशंस। तो कोई भी वैक्सीन्स होती है इंग्रेडिएंट्स का लेते हैं वह फिर उस पर एडजुवेंट्स को ऐड कर लेते हैं, एंटीबॉडीज़ लेस जो लेस अमाउंट में होते हैं जाके, स्टेबलाइजर होते हैं ताकि वो किसी भी टेम्परेचर जो मेंटेन किया गया स्टेबल रह जाकर डिग्रेड ना हो जाए। डाइल्यूएंट्स यूज़ करते हैं, फास्फेट बफर का एक सलाइंस यूज़ करते हैं ताकि जो भी हम लिक्विड में है वैक्सीन्स उसको कहीं भी ट्रांसपोर्ट किया जा सके जाकर। Traces amount of the inactive ingredient such as formaldehyde, residue of cell structure भी उसमें ऐड करते हैं। ये सारे स्ट्रक्चर्स का जो भी इंग्रेडिएंट कंपोनेंट बनाते हैं ताकि कोई भी वैक्सीन्स जो हमारी डेवलप की गई जाकर लैब मैनुअल मेथड द्वारा वो स्टेबल रहे, ड्यूरेशबल रहे, स्टोर की जा सके और ट्रांसपोर्ट की जा सके किसी भी प्लेस में विदाउट एनी इफेक्ट, ना कोई माइक्रोबियल कंटामिनेशन हो, ना भी कोई इस टाइप के डिस्टर्बेंस हो जाकर लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए इस तरह की चीज़ों में। तो ये एक ओवरऑल का component of the common vaccines के होते हैं जाकर जब भी कोई वैक्सीन्स डेवलप की जाती है। अब बात करते हैं कोरोना वैक्सीन्स जो इस समय डेवलप की जा रही तीन चार कंपनीज के बारे में जो सबसे फ्रंटियर पे चल रही हैं जाकर, उसमें एक मॉडर्ना mRNA based vaccines है जाकर वन टू सेवन थ्री करके, जो मॉडर्ना कंपनी इस नाम से डेवलप कर रही जाकर, ये एक mRNA based vaccines है जाकर। स्पाइक प्रोटीन्स को इसमें यूज किया गया जाकर एज ए एंटीजन्स के रूप में जो स्टिमुलेट करेगा जाकर constituent proline substitution, two proline substitute molecules हैं वहाँ पे, lipid nano particles capsule composed of four, यानी कि ये एमआरएनए है जो कि प्रोटीन्स जो स्पाइक प्रोटीन्स है उसका प्लस फोर लिपिड मॉलिक्यूल्स के साथ एक कॉम्बिनेशन बनाया गया जाकर, उसका ही एक पूरा पार्टिकल्स वैक्सीन के रूप में जनरेट किया गया जाकर, ताकि इस वैक्सीन्स को डेवलप किया जा सके जाकर। नो एडजुवेंट यहाँ पर अप्लाई किया जाकर पूरा स्टाइल मीडियम से। आने वाले टाइम में इसका क्या बेनिफिट होगा, क्योंकि अभी फेज थ्री ट्रायल में काफ़ी सक्सेसफुल रेट बताई गई जाके, और ये किस तरह डेवलप की जाती है। जो इनएक्टिवेटेड ये मॉडर्ना वैक्सीन्स है जाकर, इसको सबसे इजीली बनाया जा सकता है क्योंकि स्पाइक प्रोटीन्स है। स्पाइक प्रोटीन्स को हम आरएनए बना के सीडीएनए टेक्नोलॉजी द्वारा हम उसके डीएनए को कर देते हैं, क्लोनिंग करके उसके बाद हम एमआरएनए प्रोड्यूस कर लेते हैं, जाकर एमआरएनए को क्लैफिंग करा लेते हैं को ट्रांसक्रिप्शन द्वारा, और फिर प्यूरिफिकेशन बहुत ही ईजिली इस प्रोटीन्स को बनाया जा सकता है जाकर और जनरेट किया जा सकता है विद इन टाइम्स में। That's why this vaccine is frontier है, सबसे तेज़ लीड कर रही है, सबसे सक्सेसफुल मानी जा रही है, 90 से 95% का सक्सेसफुल रेट है। इस वैक्सीन में प्रोटीन्स के अलावा जो नैनो पार्टिकल्स के रूप में लिपिड मॉलिक्यूल्स का फार्मुलेशन किया गया जाकर वो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए प्लस सॉल्युबलाइज करने के लिए ईजिली होने के कारण है इसके यूज करने के लिए। तो ये एक प्रोसेस है किस तरीके से हम स्पाइक प्रोटीन्स को हम जनरेट करते हैं, C D N A, C D N A से ट्रांसक्रिप्शन करा लेते हैं जाकर M R N A, M R N A के बाद हम डायरेक्टली चले जाते हैं इसकी प्यूरिफिकेशन प्रोसेस के लिए। तो ये मॉडर्ना वैक्सीन जो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है उसको प्रोसीजर है किस तरह बनाई जाती है। अब आते हैं दूसरी वैक्सीन पे, वायरल वेक्टर वैक्सीन एस्ट्राजेनेका जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा बनाई जा रही है, ये भी काफ़ी सक्सेसफुल रेट है, ये भी फ्रंटियर लाइनिंग में रेस में चल रही है जाकर। C H A D O X one vaccine जो S Z D one two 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 के नाम से है, weakened and non replicative version of the common cold viruses, chimpanzee adeno viruses का इसने ये इन वायरस लिया, पार्टिकल्स लिया, इस पर बेस्ड ये वैक्सीन है जो corona virus COVID nineteen spike protein की इंजीनियरिंग किया गया, उसके साथ ही उसमें इंजीनियरिंग करके हमने पैकेजिंग सेल्स किया और उसको मल्टीप्लाई किया जाकर ह्यूमन एम्ब्रियोनिक किडनी सेल्स पे, वहाँ पर इस चीज़ को हार्वेस्ट करके प्यूरिफाई किया जाता है। ये एक प्रोसीजर है जो कि एस्ट्राजेनेका को ऑक्सफोर्ड बेस्ड यूनिवर्सिटी द्वारा जो वैक्सीन्स COVID-19 के अगेंस्ट में जनरेट की जा रही है जाकर उसका ये प्रोसीजर है। तो ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल मानी जा रही है। आने वाले टाइम में इसका जो भी प्रोसीजर होगा we will see the result. AstraZeneca ये वैक्सीन है ऑक्सफोर्ड वाली, इसका किस तरीके से मोड ऑफ एक्शन होता है, मैकेनिज्म होती है। इसमें एडिनोवायरस वैक्सीन, एडिनोवायरस जो होता है उसको इंट्रोड्यूस कराते हैं बॉडी सिस्टम में इनकैप्सुलेटेड प्रोसेस द्वारा। जैसे ही बॉडी सिस्टम के इंट्रोड्यूस होता है वहाँ पर इसका सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल बाहर निकलता है और ये एपिसोमल टाइप की एक्टिविटी द्वारा ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेस के थ्रू एमआरएनए जनरेट करता है। वो एमआरएनए जैसे ही स्पाइक प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है ट्रांसलेशनल प्रोसेस द्वारा, और ये स्पाइक प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल होती है generating inside the immunological activity, ताकि हमारी बॉडी सिस्टम में इम्यून जो एक्टिव हो सके इस टाइप की फॉरेन पार्टिकल्स के अगेंस्ट में। तो ये एक प्रोसेस है जिस तरीके से ये हमारी बॉडी सिस्टम में चिंपैंजी के थ्रू इस पर एक्सपेरिमेंट किया गया जाकर। आने वाले टाइम में जो भी सक्सेसफुल रेट बताया जा रहा है एस्ट्राजेनेका का कि वो नाइन सेवेंटी परसेंट से एट्टी परसेंट के बीच में सक्सेसफुल रेट है, साइड इफेक्ट बहुत ही कम है। तो देखते हैं इसका रिजल्ट आने वाले टाइम में क्या होता है। काफ़ी सेफ मानी जा रही है ये वैक्सीन एज कंपेयर टू अदर्स। अब आते हैं दूसरी नई वैक्सीन्स जो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन्स की बोली जा रही है, जो सन फार्मा कोरोना वैक के नाम से है। ये भी एक अच्छी वैक्सीन सक्सेसफुल रेट में मानी जा रही है। ग्रोविंग कोविड टू के नाम से जो ये आ रही है, मंकी सेल्स इसमें वायरस सेल यूज की जा रही है, harvested cells, inactivated beta प्रोपियोलैक्टेम का यूज़ किया जा रहा है, किस तरीके से बनाई जा रही है जाकर, इसमें काफ़ी ज़्यादा एडजुवेंट का यूज़ किया जाता है, हाइड्रो एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जो कि इसको यूज़ करेगी। जिस तरीके से मैंने बताया कौन कौन सी चीज़ें यूज़ की जाती हैं किसी भी VACCINES को जनरेट करने के साथ साथ उसके साथ इसमें भी जो हमारे पास सलाइन वाटर, साल्ट वाटर, ये फास्फेट बफर्स है या बीटा प्रोपिनोलैक्टेम्स है, इनएक्टिवेटेड प्रोसेस, कई चीज़ें इसमें ऐसी हैं जो कि VACCINES को इफेक्टिव बनाती हैं एज ए COVID-19 के अगेंस्ट में। तो आने वाले टाइम में इसकी मोड ऑफ एक्शंस कैसा रहेगा, क्योंकि अभी जो इसका सफलता बताई जा रही है काफ़ी अच्छी है। We will see the result what we will. जो ये VACCINES है सन फार्मा कोरोना वैक प्रोटीन्स VACCINES के बारे में जो इनएक्टिवेटेड बोली जा रही है, इसका भी प्रोसेस होता है, क्लिनिकल्स किस तरह से बनाई गई जाकर सेल्स होती हैं, सार्स कोविड टू की सेल्स को इन्फेक्शंस कराई जाती है, फिर उन सेल्स को हम आइसोलेट करते हैं COVID-19 वाली वैक्सीन सेल्स को, फिर इनएक्टिवेट कर देते हैं एजेंट के थ्रू, जो भी एजेंट एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड जो भी यूज किए जा रहे हैं इस वैक्सीन द्वारा इनएक्टिवेटेड फॉर्म्स में इस वैक्सीन को डायरेक्टली, that means यहाँ पे जो ये VACCINES है ये एक प्रकार से वायरस ही है, COVID-19 को यूज किया जा रहा है उसके इनएक्टिव फॉर्म को, ताकि जो स्ट्रक्चर्स हैं वो आइडेंटिफाई हों और इम्यून सेल्स उसको आइडेंटिफाई करके इम्यूनोलॉजिकल एक्टिविटीज शो करें, कभी इस फॉरेन पार्टिकल्स के साथ आ सकें। तो ये एक प्रकार का VACCINES का कंपोनेंट कौन से होते हैं, किस तरीके से VACCINES डेवलप की जा रही हैं, तीनों VACCINES के बारे में मैंने बताया जो फ्रंटियर रन में चल रही हैं। बाकी आने वाला टाइम बताएगा कितना सक्सेसफुल होती हैं कि नहीं। Thank you so much for watching and giving your time. If you like please subscribe my channel. Thank you.